यो वाट्स अब गैसे के सब सब्सक्राइब वेलकम पाक टू मैं चानल है मैं रुसाइन तो गाइस हम आज अन्बॉक्स करने वाले हैं स्मार्ट वाच का और भाई जल्दी बिना देरी कि इसको अन्बॉक्स करते हैं भाई साब हमारा यह यहां पे इसका चुका है और मैंने इसको पहले ही चार्च कर लिया था अन्बॉक्स कर लिया था लेकिन आपके साम में एक और बार और इसका कुछ आपिल जैसा इंटरफेस है लेकिन इसकी डिस्प्ले में एक छोटी लगी फुल डिस्प्ले होता तो और भी अच्छा लगता इसके बाजू में दो बटन्स दिये गए हैं और यह पीछे ग्लास के संसर लगे हुए जो की बहुत अच्छी कॉल्टिक हैं और यह सिलिकॉन के बेल्ट्स बहुत अच्छे से कॉल्टिक है और इसके नीचे देखते हैं क्या है इसके नीचे यह कुछ यह चार्जिंग का लिए दिया है यह से कुछ से चार्ज हो गई हमेरी वाट्स और इसके अंदर मैन्यूल बढ़ा हुआ है जिसको हम ऑब्वियसली करेंगे जल्दी से इस बैल्ट्स को लगा ले है हम है भाइ बिल्कुल बहुत तैठ है बाइंक ही लग निकान दिया भעई सहाब मैं सही लगा रहा हूं न उपर नीचे लगा रहा हूं बढ़ी बिलक्तोरा है तो हमारा चलो दूसरे को भी भाई दूसरा इतनी अराम से लग गया पैट क Generally तो हम वाउच को पहन लेते हैं और भाई इसका कुछ मेरे को बहुत अच्छी क्वालिटिका है इसके लुक्स बाकि बहुत बढ़िया है तो मैं दो दिन यूज का हूँ इसके बाद आपको इसका आप्स के रिविव देता हूं गाइस कड़ तो इस वाउच के बारे में कुछ मैं इसी चीजने बता देता हूँ इसके बहुत सारे यह वॉल पेपरसं है कि और इस बटन यह बटन दबाने से खुल जाता है यह और यह एपल का यह है कि यह एपल के एपल वॉच्च के जैसा करता है और इससे आप चेंज भी कर सकते हो सिंपली यहां से उपर जाओ कि और फोकस कर देता हूं थोड़ा इस पर कि बाइब वह अच्छी आफ होगी काई का फोकस करूंगा मैं अब पर कर दो और यहां पर से आप कि यहां देखो श्टाइल वन श्टाइल टू स्टाइल ट्री श्टाइल वन में है यह और श्टाइल टू में कुछ ऐसा आएगा और वापस थे वही पर क्लिक करो और स्टाइल ट्री कुछ ऐसा आएगा और बस भाई साब यह वाच में दो दिनों से लेकर यूस कर रहा हूं और इस में मेरे को कुछ खास बात नहीं लगी और भाई साथ मैं इस वाच को रिटर्न करने वाला हूं क्यूंकि जिस चीस के लिए मैंने वाच मंगाई थी भाई वही मुझूद नहीं है इसमें मैंने इसे अलारम के लिए यूज क्या था और भाई फिच्चे का सेंसर भाई बहुत मस्त लगी मेरे को लेकिन यह टी 500 है मैं टी 55 प्लेस मंगाने वाला हूं कि भाई पहले तो इसको बदलो भाई स्टैल वन में यह अच्छा है और भाई यह हाटबीट सेंसर से अब भाई साब यह देखो फीचे ग्रीन वाली ग्रीन कलर के लेट आ रही है और इसके पीचे की ग्लास फिनिशिंग मेरे को बहुत अच्छी लगी और फिलहाल हमारा ब्लेट प्रेजर चेक करके देखते हैं कितना है बाई साब यह क्या क्या बाई यह क्या क्या दब रहा है मेरे हाथ से एक मिनिट गाइस मैं यह सेट कर लेता हूँ अच्छी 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 लगी यह वाच लाइक बहुत मस्त दिखती है इसके लुक्स बड़े अच्छे लगे है मेरे को सेम एपिल वाच की जैसी दिख रही है यह आप खुद ही देख लो क्या आपको पता चल रहा है कि यह नॉर्मल वाच है भाई साहब इसका मेरे को यह वाइलेस चार्ट गर बहुत अच्छा लगा भाई दिखा देता हूं मैं यह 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 हम पर मैगनेट दिये गए हुए जो वाच को बहुत अच्छी तरीके से पकड़ के रख लेता है भाई यह देखो नहीं निकल रहा है इसका मैगनेट बहुत अच्छा है और भाई एक बार चार्ट करो तो इसके आप में से यूज करो अगर आप इससे नौटिफिकेशन्स और आप कॉलिंग करते हो तो यह दिन में आपकी बैटरी ड्रेन होने वाली है मैंने ऐसे कुछ नहीं किया तो दो दिन तक चली जब से लाया है सिर्फ एक ही बार चार्ट किया है मैंने इसे बागी मैंने चार्ट नहीं किया है और चार्ज करने गया भी तो भाई साथ मैंने स्विच्छी ओन करना भूल गया चार्जिंग में पड़ी रही वाच दो तीन घंटों तक लेकिन मैंने स्विच्छी नहीं ओन किया अधिक्न बढू भाई साथ अब अब इस बंदेत अपीस बंदे को देख लो अधेव केसे पड़ा हुआ है मेरे बेट पे वाई इसका बेड़ है कि आए कि एस ने तो आप मेरा बेड़ इसका बैड़ बना लिया भाई दुम देखो कैसे इला रहे यह नूब्ला कांग आनका लोई सहब इतना सोता है न दिन में रात में नहीं सोता है सिर्फ दिन में सोता है यह नूबड़ा तो गाइस यह थी आज की वीडियो बागी टी-500 जल्दी आने वाली है मैंने ओर भी कर लिए अब भाई अब भाई केसे वेगा यह पूरी पल भाई पूरे बेट पर फैल के सोएगा क्या तो यह इसका तो चलता ही रहेगा बाकी वोच तो इसके प्राइस के मुदाबिक बहुत अच्छी थी आप पर स्क्रीन पर देखी सकते हो इसकी प्राइस क्या है और इसके भाई इसमें यह कमी थी तो है अलारम की आगरिस में होता तो मैं ये वॉच्छ रख लेता इसके आप से मैंने फेट्ट प्रो के यह प्रिक्पे यह रखा था लेकिन अलारममिसमें इसका था कि रखा कि दो एव वयब्रेट कर जूम जूम करके उसके बात बंद हो जाता था जिएक बाद अल करो